Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं टारगेट 400 प्लस दूर नहीं है या पास कितना है, सारी चीजों को समझेंगे डिटेल में। ट्रेडिंग या INVESTMENT फार्मूला सेम, एक ही फार्मूले के साथ। अब आपको यार कैसी बातें कर रहे हो, कहाँ का ट्रेडिंग कहाँ का INVESTMENT. देखिए हमारी भाषा में INVESTMENT हम उस चीज को कहते हैं जिसमें आपको ज्यादा टाइम, ज्यादा पेशेंस, ये चीजें लगती है। तो उसके लिए आप देखोगे जो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की बात आती है तो हमारे पास मंथली और वीकली टाइम फ्रेम होते हैं, तो उनमें आपको पेशेंस की जरूरत होती है। तो इसीलिए बस यही डिफरेंस है और सब में हमारा फॉर्मूला सेम होता है, मैनेज द रिस्क और साथ के साथ फॉलो द प्रोसेस। तो चलिए बात करते हैं डिटेल में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो Join Button पे क्लिक करके। और आज का ये वीडियो आपके सामने आने वाला है विवेक शर्मा। विवेक शर्मा जी ने एक कमेंट किया था कोल्टे पाटिल स्टॉक के ऊपर। कोल्टे पाटिल स्टॉक के ऊपर काफी डिटेल में इन्होंने लिखा है, इसको कोशिश करेंगे समझने की। और एक और कमेंट यहां पे आया है देवेश सिंह जी का टारगेट ऊर्जा ग्लोबल के ऊपर। तो भाई ऊर्जा ग्लोबल सात से आठ रुपए के बीच में हम आपके लिए मंथली करेक्शन रिजोल्यूशन के लिए लेके आए थे। अब तक मुझे लगता है कि हाँ सबने अपना प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि वो चीज निकाल ही लिया होगा, बाकी धीरे धीरे प्रॉफिट, क्योंकि ये स्टॉक जो है जब इनमें लोअर सर्किट लगता है तो निकलना मुश्किल होता है। तो सबसे पहले काम होता है धीरे धीरे अपने प्रिंसिपल अमाउंट को निकालने का, यानी कि जो आपने इन्वेस्ट किया है। फिर उसके बाद आपका डर खत्म हो जाता है, फिर उसके बाद आपका डर खत्म हो जाता है और आप प्रॉफिटेबिलिटी को मैक्सिमाइज कर सकते हो। आज का जो स्टॉक है, फिर से नाम रिपीट करेंगे, ये कोल्टे पाटिल डेवलपर्स लिमिटेड। और ये टारगेट 400 क्यों हम कह रहे हैं, क्योंकि ये स्टॉक जब हमारी नजरों में आया था तब हमने इसका टारगेट 400 प्रीवियस हाई को देखते हुए सेट किया था। और इस टारगेट को सेट करने के अलावा देखिए यहां पे एक नहीं बल्कि पूरी की पूरी रियलिटी सेक्टर के स्टॉक्स की बात करी थी। अगस्त दो का ये वीडियो है पूरे रियलिटी सेक्टर के स्टॉक की। और उस टाइम पे ये कोल्टे पाटिल डेवलपर 260 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था, आज से चार पांच महीने पहले, यानी कि अगस्त के स्टार्टिंग में। क्यों ये वीडियो तब आपके सामने लेके आए थे, मैं आपको यही कहूंगा डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो को आपका लिंक जरूर दे दूंगा, आप उसको देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्योंकि तब तक प्राइस मूव नहीं हुआ था और 400 का टारगेट जो सेट किया था आप क्लियरली देखिए ऑल टाइम हाई का। और आज फिर से इस वीडियो को फोकस कर रहे हैं यहाँ पे कमेंट के माध्यम से, क्योंकि कमेंट आया था तो हमने कहा इसको एक बार और देखा जाए। अब आप देखिए इसके मंथली चार्ट को। मैं आपको बार बार कहता हूं कि भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना कि आपको किस तरीके से लर्निंग में चीजों की हेल्प मिलती है। जैसे आप यहां पे देख पा रहे हो, ये मंथली, वीकली और डेली टाइम फ्रेम का हमारे पास मल्टी टाइम फ्रेम की एनालिसिस का ये स्टॉक है, ये चार्ट है, आप देखिए तीन टाइम फ्रेम्स यहाँ पे। अभी इसके ऊपर मैंने काफी डिटेल में वीडियो क्रिएट किया था क्योंकि बहुत सारे कमेंट इसके ऊपर आ रहे थे कि कैसे इस चीज को यूज किया जाए। मैंने आपको डिटेल में बताया कि ZERODHA के पास ये फीचर बहुत ही बेहतरीन ट्रेडिंग व्यू का ये फीचर है ZERODHA जिसको यूज करता है, और आप भी इसको यूज कर सकते हो फ्री में, क्योंकि ट्रेडिंग व्यू में यही आठ चार्ट वाला जो फीचर है वो आपको 600 डॉलर पर ईयर के हिसाब से चार्ज होता है, लेकिन ZERODHA पे काइट प्लेटफॉर्म पे ये बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है। तो इसीलिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दिया हुआ है, आप ZERODHA में अकाउंट ओपन कर सकते हो और इस फीचर को, क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट टूल है जब आप मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस करते हो, तो इसलिए इसको आप यूज कर सकते हो फ्री में। अकाउंट ओपन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, उसके थ्रू आप अकाउंट ओपन कर सकते हो ZERODHA में। अब पिछली बार जब हम आपके लिए वीडियो लेके आए थे तो अगस्त का ये टाइम फ्रेम था। अब आप खुद देखिए, ये मंथली के हिसाब से कोशिश करते हैं आपको हमेशा मंथली के हिसाब से आ, आपके सामने स्टॉक्स लाने की, तो ये प्राइसिंग रेंज था और ये करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था। आपको यार क्या बात कही आपने। और उसके बाद देखिए क्या रैली आई, अमेजिंग थी कि नहीं थी रैली, अमेजिंग। और इससे पहले भी अगर आप देखोगे जब ये करेक्शन रिजॉल्व हुआ था क्या खतरनाक रैली थी, और टारगेट 400 सेट करने का मेन मकसद ये, लेकिन आपको पता ही है मैं मंथली के टाइम फ्रेम में जब इस तरीके से इतना बड़ा मूव का आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हो तो इन बिटवीन करेक्शन भी आ सकता है, और वही ये लो वॉल्यूम का करेक्शन यहां पे आया। और इसी कारण से, इसी करेक्शन के कारण से यहां पे कमेंट भी किया था विकास जी ने कि ये जो है अब इसका करेक्शन रिजॉल्व होगा तो अगली रैली, क्योंकि लो वॉल्यूम है, इंपल्स में बड़ा वॉल्यूम, करेक्शन में लो वॉल्यूम, लेकिन इस लो वॉल्यूम के साथ साथ सबसे अच्छी बात यह कि इसका रिजॉल्व होना इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जानते हैं, छोटे टाइम फ्रेम पे समझने की कोशिश करेंगे। पहले आप देखिए मंथली पे कैसी सिचुएशन अभी है। अगर अभी की सिचुएशन मंथली पे देखो तो ये पिछली करेक्शन जो यहाँ पे अगस्त 2017 में रिजॉल्व हुई थी, जो कि 170 से इसको 400 पे लेके गई थी, लेवल वही तरीके का है। आप देखिए लेवल उसी तरीके का है, क्या उम्मीद होगी यहाँ पे 400 को भी पार करेगा। इसके साथ साथ अगर मैं कुछ दिन पहले आपके लिए वीडियो लेके आया था सनटेक रियलिटी का, बिल्कुल इसी पॉइंट पे अगर आप इन, इन दोनों चार्ट्स को देखो मंथली के लेवल पे बिल्कुल सेम स्ट्रक्चर था, और इन दोनों चार्ट्स को जब आप देखते हो तो ये देखिए, और इसी टाइम फ्रेम पे हम आपके लिए सनटेक रियलिटी भी उस टाइम पे लेके आए थे जब करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था। तो आप देखिए ये सनटेक रियलिटी अभी कुछ दिन पहले ही इसका वीडियो क्रिएट किया, देख रहे हो, और अब वो अभी थोड़ा सा पीछे है। और साथ के साथ जब अगस्त की वीडियो को आप देखोगे तो वहां पे एक नहीं अनेक स्टॉक साथ में हमने एक आपको फोनिक्स के बारे में भी बताया था, और वहां पे जब रिजॉल्व हुआ था करेक्शन तो उसने क्या रैली दी थी, सीधे 800 से 1200 तक की रैली दी थी। इंपॉर्टेंट है कि नहीं है? अब अभी हम फिलहाल कोल्टे पाटिल डेवलपर के ऊपर फोकस कर रहे हैं, तो जाएंगे छोटे टाइम फ्रेम पे इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे कि टारगेट 400 बहुत नजदीक है, अब ज्यादा दूर नहीं है, और उम्मीद यही होगी कि इस टारगेट को भी अगर पार किया जाता है तो फिर यहां पे फिर से कंसोलिडेशन हो या फिर काइंड ऑफ पुल बैक आपको देखने को मिले।
अब ये आ गए हम वीकली चार्ट पे। पिछले वीडियो को अगर आप तसल्ली से देखो तो ये करेक्शन रिजोल्यूशन बहुत डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया गया था अगस्त के लेवल पे। और उसके बाद देखिए रैली तो आपके सामने आई, लेकिन लेकिन इतनी बड़ी रैली जो आई उसके बाद एक इंबैलेंस सा क्रिएट हुआ प्राइस में। लेकिन उसके बाद अगर आप तसल्ली से देखो तो प्राइस इसी एरिया में सपोर्ट ले रहा है जो कि प्रायर रेजिस्टेंस का एरिया है। ये देख रहे हो आप, आप ये तो इसका मतलब अगर ये करेक्शन रिजॉल्व होता है तो डेफिनेटली टारगेट 400 दूर नहीं। समझ जरूर गए होंगे क्या बात यहां पे होने वाली है, क्या बात हो रही है और किस तरीके से आगे के मूवमेंट को फोकस करना है। वॉल्यूम ये देखिए, अब करेक्शन विद लो वॉल्यूम, इंतजार है एक बड़े वॉल्यूम का, ब्रेकआउट यहां पे और सीधे सीधे ये करेक्शन रिजॉल्व होगा तो आपके पास सीधे 400 का एरिया, 400 ही नहीं मैं कहूंगा 400 प्लस कहूंगा, और ये एरिया सीधे सीधे हिट होने की पूरी पूरी यहां पे एक हाई प्रोबेबिलिटी मैं कहूंगा, हाई प्रोबेबिलिटी एरिया। अब आप कहोगे यार वाह ये तो बहुत ही बढ़िया चीज है, ये तो बहुत ही अच्छी चीज है। लेकिन अगर आप ओवरऑल तसल्ली से इसको देखो तो पूरी प्रोसेस वाइज देखिए, इंपल्स बनी, ये kind of correction, impulse correction देखिए, फिर से इंपल्स करेक्शन, अगला इंपल्स इसको कहां लेके जा रहा है, इस एरिया तक। फिर ऑल टाइम हाई के नियर एक्सपेक्टेशन होती है आपकी कि अगर थोड़ा एक बड़ा करेक्शन भी आ जाए या फिर थोड़ा काइंड ऑफ पुल बैक आ जाए, फिर वो एक नई चाल होगी, उसको उसी तरीके से समझेंगे। तो SHARE MARKET में चाहे आपकी LONG TERM INVESTMENT हो, मैं फिर से रिपीट करूंगा, जो वेल्थ क्रिएशन की बात बार बार हम करते हैं वो मंथली और वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर फोकस करने को कहते हैं। मंथली और वीकली टाइम फ्रेम में हाँ थोड़ा सा रिस्क ज्यादा होता है, क्योंकि जो प्राइस जहां पे आप एरिया में एंटर करते हो, मान लो यहाँ पे आपने 260 पे एंटर किया, आपका स्टॉप लॉस थोड़ा सा दूर हो सकता है। तो इसीलिए उस चीज को मैनेज करने के लिए, उस डर को, वो अनसर्टेनिटी जिससे अप डाउन वहां पे होती है, उसको दूर भगाने के लिए आप क्या देखते हो, आप देखते हो वहां पे पोजीशन का साइज ज्यादा तो नहीं है। अगर पोजीशन का साइज ज्यादा होगा तो आपको लॉस बुक करने में डर लगेगा, तो इसीलिए लॉस हमेशा आपका फिक्स होना चाहिए पहले ही। अब मैं आपको same situation Kolte Patil developer के वीकली चार्ट यहाँ पे ये देखिए, ये सनटेक रियलिटी का जो कि अभी रिसेंटली 500 की सीरीज में आपके लिए वीडियो लेके आए थे, अब ये 600 की सीरीज में पहुंच चुका है। देख रहे हो इस पार्ट को, तो ये दोनों के दोनों स्टॉक अगर आप देखोगे तो मूवमेंट इनका ये थोड़ा सा लेट चल रहा है और वो थोड़ा सा जल्दी मूव कर गया। अगर यहाँ पे अगर देखा जाए इसका मेन मूवमेंट जो 30 अगस्त वाले वीक को आया था और साथ के साथ सनटेक को अगर आप देखो तो लास्ट का जो रेजोल्यूशन था वो देखिए वो लेट आया था, वो 13 सितंबर वाले वीक में यहाँ पे लास्ट टाइम पे आया था और वहां 30 अगस्त, मतलब पहले कोल्टे पाटिल भगा था, इस बार जो है सनटेक रियलिटी पहला मूव ले रहा है। तो इंपॉर्टेंट, क्या टारगेट 400 दूर है? देखिए टारगेट 400 जस्ट एक इंपल्स दूर है, इस लेग से। देखिए तो ओवरऑल आपको समझ में जरूर आ रही होंगी चीजें। देखिए बहुत छोटी छोटी चीजें जरूर है, लेकिन लर्निंग इंपॉर्टेंट। अगेन मैं बार बार रिपीट करूंगा आपको कि लर्निंग बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे कमेंट्स जो हमारे पास आए उसका भी रिजोल्यूशन हमने आपको किया ये मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के ऊपर कि किस तरीके से आप इसको देख सकते हो। आ, चार चार्ट देखने हैं, आठ चार्ट देखने हैं, एक रिसेंट वीडियो भी क्रिएट किया, ये सब कुछ ZERODHA काइट में अवेलेबल है। और ZERODHA में अकाउंट ओपन करने के लिए, आप DEMAT account ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक दिए हुए हैं, उन पर क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। और साथ के साथ भाई लर्निंग को प्रायोरिटी रखें, अर्निंग तो भाई सेकेंडरी है, लेकिन एक बार चीजें समझ में आ जाए तो डेफिनेटली फिर आपको कभी किसी टिप या रिकमेंडेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.